आईपील 2022 से सुरू होने से पहले ही चैननाई के केम्प में आई दो बड़ी खुसखबरियां दीपक चाहर और रितुराज गायकबार की हुई चैननाई की टीम में बापसी जाने के पूरी ख़बर वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें आईपील 2022 का आगाज 26 मार्च से हो रहा है आपको बता दे चैननी सुपर किंग्स ने आईपील 2022 के लिए अपनी तैयारियां पहले ही सुरू कर दी है बीच चैननी सुपर किंग्स के लिए दो बड़ी खुसखबरियां आ रही है आपको बता दे पहली खुसखबरी ये है कि दीपक चाहर पूरी तरह से फिट हो जोगे हैं और जल्द ही आईपील 2022 के लिए अपनी तैयारी सुरू कर देंगे हलाकि पहले खबरे आ रही थी कि दीपक चाहर आईपील 2022 से बाहर हो सकते हैं लेकिन आपको बता दे दीपक चाहर अब पूरी तरह से फेट हो गए हैं लेकिन यहाँ पर एक और खबर ये आ रही है कि सुरूआत के 2 से 4 मुकाबले दीपक चाहर नहीं खिलेंगे दूसरी बड़ी खुस खबरी ये है कि रितुराज गायकवाड भी पूरी तरह से अपनी चोट से उबर चुके हैं। आप अपनी राय नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।